मैं से शेंट से जिन से टिया और वाचिंग लाइफ इस वाशम इस वीडियो आई गोई टो माई चैनल देन प्लीज सब्सक्राइब तो इन दिस वीडियो आई गोई टेश्प्लेइन यू कितने डिस्टंस पर हम कॉलम रख सकते हैं आप देख सकते हैं वहाँ पर यह कॉलम जो है एकीजबेग नौ का है एक दो और वहाँ पर उस तरफ और एक ओ तीन यह जो बीच में जो है 1 2 और यह 3 और 4 5 6 ओं जो है पूरा एक आटा एंच का है पॉलम और बाद में यह जो और एक तीन है यह जो है पूरा सब्सक्राइब करें चलिए इस टॉपिक में आपको बस इतना ही बताना चाहता हूं कि कितने डिस्टंस में हम रख सकते हैं और इसका क्यों इसका साइज इंक्रीज करें वह से मैं आपको बता देता हूं इसका साइज आपको बता देता हूं चलिए अब आपको बता देता हूं कि भीयर आपको मैं आपको बता देता हूं तो यह जो है तीन कॉलम्स आप देख सकते हैं कॉलम नंबर फोर फाइव सिक्स सेवन एंड येट नाइन जो है करीब करीब लेंथ में तो वहां पर सभी डिस्टिविशन हुआ है और विड्थ में यानि कि ब्रेट में जो है 30 फीट का डिस्टंस है इसके लिए उसका साइज ह आपको फिर साइड में आपको तीन कॉलम्स मिलेंगे तीन कॉलम्स यानि की दोज वान टू एंड त्री डाट वन कॉर्णर वन सो उसका साइज कितना है और वी डिटेल बता दूंगा आपको मैप में देखने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं वह जो कॉलम नंबर वान 10, 11, 12 वो जो है 21 इंच इंटो 9 फित और उसका डिस्टंस देखिया आप फ्रम 10 तो 11 डिस्टंस इस 12 फित लिविंग कॉलम्स साइज और देख सकते हैं और दूसरी बात जो है हम दोनों फुटिंग का जो है दोनों कॉलम्स जो है हम 30 फित तक ले सकते हैं बट डिपेंड है वो कॉलम्स से लेके पूरा कंटिनीव वहां तक पूरा 30 फित का है तो बस वही आपको डिटेलिंग बताना चाहा रहा था इस वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग और प्लीज सब्सक्राइब माई चनल इस ए कमर्सियल बिल्दिंग टोटली कमर्सियल बिल्दिंग है और और इसका यह कॉलम का साइज और 21 इंज का साइज सब कुछ डिटेल बता दूंगा आपको अगले वीडियो में